हरे कृष्णा, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज का मेरा वीडियो है रक्षाबंधन 2022 में कब है, जानिए इसकी तिथि व शुभ मुहूर्त। रक्षाबंधन का त्यौहार क्यों मनाया जाता है, रक्षाबंधन से जुड़ी कुछ मेन बातें, यह सब मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। साथ ही साथ फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन में ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे मैं ऐसे ही वीडियो लाती रहूँगी तो आप तक पहुँच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस बार 2022 में रक्षाबंधन 11 अगस्त दिन गुरुवार को है। इस दिन आप राखी बांधने के मुहूर्त के अनुसार अपने भाई को राखी बांध सकते हैं। रक्षाबंधन के त्यौहार को हम राखी और कुछ हिस्सों में इस पर्व को राखड़ी के नाम से भी जाना जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार रक्षाबंधन का त्यौहार एक हिंदू त्यौहार है। यह बहन और भाई आपसी स्नेह का पर्व है। इस दिन उत्सव का दिन होता है। इस दिन सभी बहनें अपने भाइयों के हाथ पर तरह तरह के धागे राखी बांधकर उनके सुख एवं समृद्धि की कामना करती हैं और साथ ही साथ भाई भी अपनी बहन की ताउम्र रक्षा करने के लिए वचन लेते हैं। रक्षाबंधन का त्यौहार साल में एक ही बार आता है। रक्षाबंधन का पवित्र पर्व भद्रा रहित काल में ही मनाना चाहिए। रक्षाबंधन का त्यौहार हर साल श्रावण मास की पूर्णिमा के दिन आता है। अब जान लेते हैं रक्षाबंधन का शुभ मुहूर्त कब है। 11 अगस्त गुरुवार सुबह आठ बज के इक्यावन मिनट से नौ बज के सत्रह मिनट तक ही रहेगा। और शाम के टाइम देख लेते हैं, बारह बजे के बाद का समय है, पाँच बज के सत्रह मिनट से छः बज के अठारह मिनट तक ही समय है राखी बांधने का। तो रक्षाबंधन का त्यौहार, रक्षाबंधन का त्यौहार पूरे भारत में एक ही दिन मनाया जाता है। हिंदू धर्म की पौराणिक मान्यताओं के कारण कुछ जगह इसको अन्य नाम से भी जाना जाता है। रक्षाबंधन का त्यौहार हिंदू धर्म का बहुत ही पवित्र त्यौहार है। शायद ही इतना पवित्र त्यौहार कोई और हो। भाई बहन के लिए ये दिन किसी उत्सव मात्र से कम नहीं होता। सभी बहन चाहे वो किसी भी आयु की हो, वो अपने भाई को राखी बांधती हैं और चाहे भाई कितना भी दूर रहता हो, बिना दूरियों को सोचे बहन वहां पहुंच जाती है और रक्षा कवच के रूप में धागा बांधती है। भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधकर बहन उन्हें मिठाई खिलाती है। भाई अपनी बहनों को भेंट के रूप में कुछ ना कुछ उपहार देते हैं। सो फ्रेंड्स, यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आता है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।